Hello friends, welcome to my YouTube channel Ken Zone. आज का मेरा टॉपिक है इनऑर्गेनिक का bond angle. तो without wasting any time let's started. तो सबसे पहले bond angle को जो अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स होते हैं वो जान लेते हैं कि कौन-कौन से हैं। Bond angle डायरेक्टली प्रपोजनल होता है हाइब्रिडाइजेशन के, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है number of lone pair, directly proportional होता है E N of centre atom, size of terminal atom directly proportional होता है और परसेंट ऑफ एस कैरेक्टर के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो चलिए हम देख कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। कुछ क्वेश्चन करने से पहले हम जान लेते हैं कि एस कैरेक्टर क्या होता है। तो एस कैरेक्टर क्या होते हैं मैं आपको ये बताती हूँ। देखिए, जैसे हम कोई भी हाइब्रिडाइजेशन निकालते हैं, ठीक है, जैसे हम एस पी निकालते हैं, एस पी टू निकालते हैं, एस पी थ्री निकालते हैं, ठीक है, तो हम उसमें क्या करते हैं, हमको देखना है कि एस पी ऑर्बिटल में एस के कितने कैरेक्टर हमको निकालना है। तो इसके लिए मैं आपको समझा देती हूँ कि इसको कैसे निकालते हैं। बहुत सारे बच्चों को इसमें भी बहुत डाउट होता है। तो यदि हमको यहाँ पे देखिएगा आप, यहाँ यदि आपको एस पी में देखना है कि एस के कितने कैरेक्टर है, तो इसका एक फॉर्मूला होता है कि number of S orbital upon total number of total number of orbitals. आप देख पा रहे हैं अच्छे से, मैं आपको अच्छे से जूम करके दिखा देती हूँ। तो ये होता है फॉर्मूला। तो अब आप देखेंगे एस के कितने हैं, ऑर्बिटल एक हैं, ठीक है, और अपॉन कितने टोटल हैं टू, और इंटू हंड्रेड कर देंगे तो इससे हमें परसेंटेज, आपको पता है किसी चीज़ का भी यदि आप परसेंटेज निकालते हैं तो उसके लिए आपको हंड्रेड का इंटू करना पड़ता है, तो कर देंगे तो फिफ्टी परसेंट आ जाएंगे। इसी तरह आप पी कैरेक्टर भी निकाल सकते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि एस कैरेक्टर पी कैरेक्टर क्या होते हैं। ओके, then move next. तो चलिए क्वेश्चन ले लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें B C L two, B C L three और सी सी एल फोर है। तो इसमें कुछ भी नहीं करना है, इसमें एक percent of S character check कर लेने हैं और bond angle हमारे पॉइंट के अनुसार bond angle डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर के। तो अब हम देख लेते हैं कि किसमें परसेंट ऑफ एस कैरेक्टर ज़्यादा है। तो जो बी सी एल टू है उसमें एस पी हाइब्रिडाइजेशन होता है, इसमें एस पी टू होता है बी सी एल थ्री में, और इसमें होता है, अ, एस पी थ्री, इसमें होता है एस पी थ्री। अब एक सिंपल सा वे होता है पह-, पहचानने का कि किसमें एस पी थ्री है एस पी टू है। देखिए इसमें टोटल कितने ऑर्बिटल हैं, तीन हैं, टोटल तीन ऑर्बिटल हैं, ठीक है। और इसमें भी, अ, कितने ऑर्बिटल हैं, तीन एक चार ऑर्बिटल हैं, ठीक है, चार ऑर्बिटल है। और इसमें कितने ऑर्बिटल हैं, पाँच है, और इसमें चार हैं, ठीक है।
इसमें कितने हैं? टोटल तीन है। तो मैं सिंपली वे से ये बोलना चाह रही हूँ आपको कि जितने भी ऑर्बिटल है उससे आप एक कम कर दीजिएगा तो आपका हाइब्रिडाइजेशन निकल आएगा। और इसकी एक और ट्रिक भी होती है तो यदि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि आपको ट्रिक चाहिए तो मैं आपको ज़रूर बता दूँगी। वैसे ये सही ट्रिक नहीं होती है किसी भी कंपाउंड का हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए, बट काम चलाऊ है। तो सो इसमें बी सी एल टू है हमारा। तो परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर आपने देखा है कि एस पी में सबसे ज़्यादा होते हैं, तो इसका ऑर्डर ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं अपने। सी एच फोर है, एन एच थ्री है और एच टू है, एच टू ओ है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी मैं आपको बताती हूँ कि क्या होता है। इसमें भी हम लो, इसमें हम अब लोन पेयर चेक कर लेते हैं, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन बस काफ़ी नहीं होगा कि इस कंपाउंड के लिए कि चेक करने के लिए कि किसका bond angle ज़्यादा है, क्योंकि इसमें लोन पेयर भी होते हैं और मैंने बता के रखा है ऊपर कि लोन पेयर के वो इनडायरेक्टली प्रपोजनल होता है। तो ये ये तो लोन पेयर को फॉलो करेंगे। जैसे हम इसमें देख रहे हैं, इसमें हमको इसमें नहीं होते हाइड्रोजन पे लोन पेयर, इसमें होते हैं दो लोन पेयर होते हैं, और इसमें एम आई नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर होता है और इसमें लोन पेयर ज़ीरो होते हैं। L P is equal to zero, L P is equal to one और L P is equal to two. ये आपने पढ़ा भी होगा, इसका स्ट्रक्चर वगैरह भी पढ़ा होगा। तो इसमें सबसे ज़्यादा किसका होगा bond angle C H four का होगा, क्योंकि इनडायरेक्टली प्रपोजल होता है एल पी के। फिर हम दूसरे में आ जाते हैं, इसमें हम ई एन चेक करेंगे कि किसकी ई एन ज़्यादा है, टर्मिनल एटम में किसकी ई एन ज़्यादा है। तो एच टू ऑक्सीजन में मैंने ये वाला स, अपने हर वीडियो में मैंने बता के रखा है कि एफ की ज़्यादा होती है, फिर ऑक्सीजन की होती है, फिर नाइट्रोजन की। ये इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का ऑर्डर है, इसको याद रखना है। तो ऑक्सीजन की ऑब्वियस सी बात है कि इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी सबसे ज़्यादा होगी, तो इसलिए एच टू ओ का भी bond angle सबसे ज़्यादा होगा। मैंने बता के रखा है कि E N of centre atom यदि यदि E N of centre atom के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यदि E N of centre atom सबसे ज़्यादा है तो उसका bond angle भी ज़्यादा होगा। और ये देखिए सेंटर एटम भी, जब आप इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे तो ये एस और ऑक्सीजन जो होते हैं, सल्फर और ऑक्सीजन सेंटर एटम पे ही आएंगे। इसमें भी हम ई एन ही चेक करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वाले में हम देख लेते हैं कि क्या ऑर्डर होगा। अब इस वाले में भी आप सेम चीज़ अप्लाई करेंगे, आप देखेंगे कि किसका ई एन ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा है। तो फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा होगा, तो मैं लिख देती हूँ यहाँ पे फ्लोरीन। फिर हम नीचे वाले में हम आ जाते हैं और देख लेते हैं कि इसमें क्या होगा। अब इसमें भी अगेन वही ई एन वाला रूल अप्लाई होगा।
तो आप देख रहे हैं कि फॉस्फोरस सब में कॉमन है। अब जब फॉस्फोरस सब में कॉमन है तो मैंने बता के रखा है कि ऊपर आप देख रहे होंगे कि E N of centre atom के तो डायरेक्टली प्रपोजनल होता है, but E N of terminal atom के इनडायरेक्टली प्रपोजनल होता है। तो इसमें सबसे ज़्यादा ई एन फ्लोरीन का होगा, बट लेकिन ये जो है ये ये जो है ये टर्मिनल एटम पे है, इसलिए ई एन इनडायरेक्टली प्रपोजनल हो जाएगा bond angle के, तो इसलिए ये ज़्यादा हो जाएगा, ये ज़्यादा हो जाएगा और फिर ये ऐसा होगा। ठीक है, अब नीचे वाले में आ जाते हैं। नीचे वाले में मैंने पहले से करके रखा है। इस वाले क्वेश्चन में इसमें भी अगेन वही रूल अप्लाई होगा, E N of terminal atom के डायरेक्टली प्रपोजनल होता है, तो जिसका ई एन सबसे ज़्यादा है उसका bond angle सबसे कम हो जाएगा। I hope आपको ये सब समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब आगे चलते हैं, आगे की पॉइंट देख लेते हैं। सेवन वाले में इसमें भी ई एन देखेंगे, लेकिन ये टर्मिनल एटम है, इसलिए जो टर्मिनल एटम होगा उसका ई एन तो सबसे ज़्यादा होता है, लेकिन bond angle सबसे कम हो जाएगा। फिर इस वाले में देखते हैं। अब इस वाले में हम, आप सोच रहे होंगे कि हमने इस वाले क्वेश्चन में तो ई एन चेक किया था, पर इस वाले क्वेश्चन में हम साइज क्यों चेक कर रहे हैं? हम साइज इसलिए चेक कर रहे हैं because, because इसमें हाइड्रोजन कहाँ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी शो करता है, वो तो पॉजिटिव नेचर होता है हाइड्रोजन का। सो, इसलिए हम इसमें ये रूल अप्लाई नहीं करेंगे, हाइड्रोजन में वो रूल अप्लाई नहीं होता है। तो इसमें हम साइज चेक करेंगे तो आपको पता ही होगा कि हाइड्रोजन तो सबसे छोटा है पूरी पूरी पीरियोडिक टेबल में, तो क्लोरीन का साइज सबसे ज़्यादा हो जाता है। और मैंने यहाँ बता के भी रखा है कि साइज ऑफ टर्मिनल एटम के डायरेक्टली प्रपोजनल होता है, तो टर्मिनल एटम ही है ये, तो सी एल टू का ज़्यादा हो जाएगा। अब एक एक्सेप्शन आता है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये और हर बार आता है नीट में। एक्सेप्शन है if hybridization same, terminal atom same, L P is equal to zero, तो bond angle भी सेम। सिर्फ यही दो एलिमेंट है जिनके bond angle सेम होते हैं, मतलब ये तीनों, ये तीनों, ये स्टार में लगा देती हूँ यहाँ पे, और इनके bond angle सेम होते हैं। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और आप इस पे जितने ज़्यादा हो सकते हैं उतने ज़्यादा क्वेश्चन कीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। I hope you like this video and if you like please like, share, subscribe my channel and let me know on the comment section box कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। Thank you.